आज की कहानी का शीर्षक है चुड़ैल से प्रेम हो गया। मित्रों, यह बहुत ही मज़ेदार कहानी है, बहुत ही रोचक कहानी है, आपको खूब मजा आएगी। गांव की सच्ची घटना पर आधारित कहानी है, एकदम सच्ची घटना पर आधारित कहानी है। यह रमेश के साथ घटने वाली घटना पर आधारित कहानी है। अगर आपके पास भी कोई कहानी है तो आप हमारे चैनल को भेज सकते हैं। अगर आपके द्वारा भेजी गई कहानी हमारे चैनल को पसंद आती है तो हमारे चैनल की तरफ से आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दी जाएगी। मित्रों, कहानी शुरू करते हैं। बहुत ही मज़ेदार कहानी है, पूरा अंत तक वीडियो अवश्य देखिएगा। यह गांव की कहानी है। गांव में एक रमेश नाम का व्यक्ति रहता था। वह गबरू जवान था, बीस पच्चीस की उम्र हुई होगी, नई नई शादी हुई थी। नई नई शादी हुई थी। गांव में लोग भैंस गाय वगैरह पालते हैं और गांव में लोग बाहर जाते हैं निवृत्त होने के लिए। सुबह औरत भी ज़्यादा करके बाहर ही जाती है बाथरूम करने के लिए। संडास वगैरह का यहाँ व्यवस्था गांव में घर में नहीं लोग करते हैं। उस समय में अब लोग करते हैं, अब ज़माना बदल गया है, युग बदल गया है, मोदी युग आ गया है, तो उस समय में कर रहे हैं। उस समय में लोग बाहर ही बाथरूम किया करते थे, बाहर घर से जाया करते थे। तो एक दिन रमेश की पत्नी सुबह ब्रह्म मुहूर्त में चार बजे के समय में उठ गई, घर से निकली और बाथरूम करने के लिए बाहर खेतों में चली गई। बहुत निडर थी रमेश की पत्नी। बाथरूम करने के लिए वह जंगलों में चली गई, दूर तक निकल गई। दूर तक चली तो गई, लेकिन वहाँ एक बरगद का पेड़ था, उस पर एक चुड़ैल रहा करती थी। वह उसका पीछा करने लगी। रास्ता देखते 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 वह उसके पीछे पीछे जा रही थी। उसको मौका लग गया। जैसे ही मौका लगा उसने उसे धर दबोचा। धर दबोचने के बाद वह घर आई वापस, सारे काम से निवृत्त होकर। रमेश का एक बच्चा नया नया हुआ था, लड़का था। लड़का रो रहा था बहुत, लेकिन उसकी पत्नी पलंग पर आराम से पैर पसार कर बैठी हुई थी और गुनगुना रही थी और मंद मंद मुस्कुरा रही थी। रमेश जब यह देखा तो उसे बहुत क्रोध आया और उसने अपनी पत्नी से कहा कि तुझे शर्म नहीं आ रही, बच्चा रो रहा है और तू मज़े से गाना गा रही है और खुश हो रही है, दांत निपोर रही है। तो उसने कहा, उसकी तरफ देखा रमेश की पत्नी ने और फिर मुस्कुराने लगी और अजीब सी मुस्कुराहट थी उसकी, डरावनी सी। रमेश को फिर क्रोध आया। रमेश ने फिर झुंझलाहट में उससे कहा कि तुझे फिर से शर्म नहीं आती, दू क्या कान के नीचे एक। लेकिन फिर भी वह कुछ नहीं बोली और मुस्कुराते रही और गुनगुनाते रही। धीरे धीरे गांव में बात आग की तरफ फैल जाती है। लोग मज़ा भी लेते हैं इस बात में कि फलाने के ऊपर भूत आ गया, फलाने के ऊपर भूत आ गया। ऐसा करते करते गांव में बहुत सारे लोग धीरे धीरे जमा होने लगे उसके घर में।
रमेश यह सब देखकर अचरज फील करने लगा। उसे बहुत ही अचंभा हुआ कि ऐसा क्या हो गया कि धीरे धीरे लोगों को पता चलने लगा कि नहीं, इसके ऊपर तो कुछ भूत या चुड़ैल पकड़ लिया है। लेकिन रमेश थोड़ा अपने आप को गांव वालों के सामने दिखाना चाहता था, इसलिए वह पलंग पर कूद कर चढ़ गया और अपनी बीवी के बालों को हाथों में पकड़ लिया और कहने लगा कि तू कौन है बता। लेकिन उसने फिर कुछ नहीं कहा और मुस्कुराती रही। फिर रमेश को गुस्सा आया और उसने कहा, तू बताती है क्या नहीं, मैं बहुत बड़ा पंडित हूँ और मैं तुझे जलाकर भस्म कर दूंगा, बता, अन्यथा मैं तेरा सर्वनाश कर दूंगा। मैं रोज़ बजरंग बली का पूजे कर पूजा करता हूँ, मैं हनुमान जी का पुजारी हूँ। तब उस चुड़ैल ने कहा कि मैं एक बरगद के पेड़ पर रह रही थी तो इसको देखा, यह बाथरूम के लिए जा रही थी और इसका बच्चा अभी छः महीने का है, इसे छः महीने के बच्चे को घर से नहीं निकलना चाहिए था, निकली इसलिए मैं इसके ऊपर आ गई। तो कहा, रमेश ने कहा कि तू एक काम कर, अब तू मुझसे शादी कर ले। लेकिन यह अजीब से इत्तफाक थे, लोग हंस भी रहे थे, रमेश क्या बोले जा रहा है कुछ पता भी नहीं चल रहा था। रमेश ने कहा कि तू मुझसे शादी कर ले। चुड़ैल ने कहा कि मैं तुझसे शादी नहीं करूंगी, मैं जा रही हूँ, मुझे छोड़ दे। रमेश ने नहीं कहा कि अब तो तुझे मुझसे शादी करनी ही पड़ेगी। तो चुड़ैल ने पूछा कि तू मुझसे क्यों शादी करना चाहता है? तो रमेश ने कहा कि मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, अगर मैं तुझसे शादी कर लिया तो मैं तेरे साथ रहूँगा और तू मुझे खजाना भी ला कर दे सकती है। तो उसने कहा नहीं, मुझे जाने दो, मैं यहाँ तुझसे नहीं डर रही हूँ, मैं किसी और चीज़ से डर रही हूँ। तो रमेश ने पूछा कि क्यों डर रही हो तू, किससे डर रही है बता मुझे। तो उसने कहा कि तुम्हारे घर के पीछे एक पीपल का पेड़ है, वहाँ लोग पीपल की पूजा करते हैं, उस पर एक देवता रहते हैं जिससे जिसका बरगद पीपल का एक टहनी तुम्हारे घर के छत पर लटक रहा है, उसी से वह देवता मुझे देख रहे हैं और मुझे जला रहे हैं, इसलिए मुझे जाने दो, मुझे छोड़ दो। रमेश ने कहा नहीं, मुझे तो तुझसे शादी करनी ही करनी है। परंतु वह जान बचाकर उसके शरीर से निकल गई और रमेश की पत्नी ने उस रमेश को झटका दिया और अपने सर पे पल्लू ओढ़ ली। उसे अचंभा लगा कि इतने लोग यहाँ क्या कर रहे हैं, और अपने बच्चे को गोद में उठाकर रमेश पे चिल्लाने लगी, तुम्हें शर्म नहीं आती है, इतने लोगों को जमा करके यहाँ क्या तमाशा बना रखे हो। सब लोग हक्का बक्का हो गए कि यह क्या हो गया और सब अपने अपने घर चले गए बात करते हुए। कहानी कैसी लगी मित्रों अवश्य कमेंट करिएगा। गांव की कहानी है, रोचक कहानी है, मैं समझ सकता हूँ आपको खूब मजा आया होगा। कहानी डरावनी नहीं थी पर बहुत मज़ेदार कहानी थी। अगर ऐसी कहानी आप सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अगर आपके पास कोई कहानी है तो आप हमें भेज सकते हैं, हम अपनी आपकी कहानी लोगों को सुनाएंगे। और अगर आपकी कहानी पसंद आती है तो हमारे चैनल की तरफ से आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दी जाएगी। तब तक के लिए हमें आज्ञा दें, धन्यवाद।